नमस्कार आदाब, मैं हूँ प्रवीण और आप देख रहे हैं न्यूज क्लिक का डेली राउंडअप शो। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। किसान संगठनों सरकार के बीच नौवीं वार्ता भी हुई नाकाम, अगली बातचीत 19 जनवरी को। दिल्ली नगर निगम कर्मचारियों की हड़ताल जारी। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह के महिला विरोधी बयान पर मध्य प्रदेश भवन के सामने महिलाओं छात्रों का प्रदर्शन। हमारी चौथी और आखिरी खबर कोरोना अपडेट। पिछले 24 घंटों में 15,590 नए मामले, एक सौ इक्यानवे मरीजों की मौत। आज की बड़ी खबरों में सबसे पहले हम बात करेंगे कृषि बिलों पर किसान संगठनों और सरकार के बीच हुई बातचीत पर। किसानों और सरकार के बीच ये नौवीं बातचीत है, परंतु आज भी इस बातचीत का कोई नतीजा नहीं निकला है। सरकार ने किसानों के सामने एक छोटी कमेटी बनाने को कहा, जिसे किसानों ने मानने से मना कर दिया। इस बातचीत में 40 से अधिक किसान संगठन मौजूद थे। इन कानूनों पर अगले दौर की बातचीत अब 19 जनवरी को तय हुई है। मीटिंग में किसानों ने सरकार को साफ कर दिया कि वह उन्हें मिलने के लिए तभी बुलाएँ जब सरकार इन कानूनों को वापस लेने और एमएसपी पर कानून बनाने की चर्चा करने के लिए तैयार हो। किसान संघर्ष कमेटी पंजाब के संयोजक कमलप्रीत सिंह पन्नू ने कहा कि मीटिंग में आज फिर से सरकार ने किसानों के सामने कानूनों पर चर्चा के लिए दबाव बनाया, परंतु किसान संगठनों ने दो टूक में सरकार से कानूनों को वापस लेने की मांग को रखा। वहीं पर बीकेयू के नेता राकेश टिकैत ने मीडिया से बातचीत में कहा, किसान अपनी दोनों मांगों को लेकर सिर्फ सरकार से बात करेंगे, न कि सुप्रीम कोर्ट द्वारा बनाई गई कमेटी से। आपको बताते चले कि सभी किसान संगठनों ने इस कमेटी को मानने से इनकार कर दिया है। वहीं केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने कहा, सुप्रीम कोर्ट द्वारा गठित की गई कमेटी के सामने सरकार अपना मत प्रस्तुत करने के लिए तैयार है। इससे पहले आज कांग्रेस नेता राहुल गांधी और प्रियंका गांधी सुबह से जंतर मंतर कृषि कानूनों के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे कांग्रेस के सांसदों से मिले। राहुल गांधी ने इन बिलों को किसान को खत्म करने वाले बिल बताया। वहीं चंडीगढ़ में कृषि बिलों के विरोध में राजभवन की तरफ मार्च कर रहे कांग्रेस के कार्यकर्ताओं को पुलिस ने पानी के बौछारों से रोकने का प्रयास किया। उत्तर प्रदेश में कांग्रेस के वरिष्ठ नेता अजय कुमार लल्लू और अन्य कार्यकर्ताओं को पुलिस राजभवन जाते हुए गिरफ्तार कर लिया। आज हमारी दूसरी खबर है देश की राजधानी दिल्ली से, जहाँ दिल्ली नगर निगम के कर्मचारी वेतन न मिलने के कारण 7 जनवरी से हड़ताल पर बैठे हैं। आज यानी कि 15 जनवरी को हड़ताल का आठवां दिन सैकड़ों की संख्या में कर्मचारियों ने एमसीडी मुख्यालय से दिल्ली सचिवालय तक मार्च करने का फैसला किया, परंतु दिल्ली पुलिस की भारी बैरिकेडिंग के चलते उन्हें बीच से ही वापस लौटना पड़ा। इसके बाद कर्मचारियों ने एमसीडी मुख्यालय के बाहर ही अपना विरोध प्रदर्शन दर्ज किया।
इन कर्मचारियों में शिक्षक, सफाई कर्मचारी, इंजीनियर और पैरामेडिकल स्टाफ के लोग शामिल थे। आपको बता दें कि राष्ट्रीय राजधानी की तीनों नगर निगमों की सीटों पर इस समय भारतीय जनता पार्टी का शासन है। पिछले दो महीनों में कर्मचारियों का यह दूसरा प्रदर्शन है। इस प्रदर्शन का मुख्य कारण कर्मचारियों का अनियमित वेतन भुगतान है। प्रदर्शन कर रहे कर्मचारियों का कहना है कि वेतन भुगतान का मामला हमेशा से ही उनके साथ रहा है, परंतु कोविड 19 के समय यह मामला अधिक गंभीर हो गया है। पहले तो तनख्वाह सिर्फ दो महीने देर से आती थी, वहीं अब उन्हें अपने वेतन के लिए पांच से सात महीने का इंतजार करना पड़ रहा है। वेतन भुगतान के मामले में उत्तरी दिल्ली नगर निगम का सबसे बुरा हाल है। इस हड़ताल को निगम के 40 संगठन, जिनमें पेंशनर, शिक्षक, इंजीनियर, नर्स और सफाई कर्मचारियों के संगठन भी शामिल हैं, ने अपना समर्थन दिया है। आज मध्य प्रदेश भवन के सामने बड़ी संख्या में महिलाओं और छात्रों ने विरोध प्रदर्शन किया। प्रदर्शनकारी राज्य मुख्यमंत्री शिवराज सिंह के महिलाओं की सुरक्षा के लिए महिलाओं की ट्रैकिंग की बात से नाराज थे। उन्होंने शिवराज के बयान को शर्मनाक कहा और इसे सुरक्षा नहीं निगरानी बताया। कुछ दिन पहले शिवराज सिंह ने अपने एक बयान में कहा कि मध्य प्रदेश में काम करने वाली महिलाओं को पुलिस में रजिस्टर करवाना होगा, जिससे कि पुलिस महिलाओं पर निगरानी रख सके। उन्होंने इस महिलाओं की सुरक्षा में एक प्रयासरत कदम बताया। प्रदर्शनकारियों द्वारा इस बयान के लिए माफी की मांग भी रखी गई। इस प्रदर्शन का आह्वान महिला संगठन अखिल भारतीय जनवादी महिला समिति, अनहद, प्रगतिशील महिला संगठन के साथ ही कई अन्य महिला और जन संगठनों ने किया था। हालांकि पुलिस ने धारा 144 लागू होने का हवाला देकर प्रदर्शन न करने की अपील की थी। इसके बाद भी प्रदर्शनकारी एकत्रित हुए और दिल्ली स्थित मध्य प्रदेश भवन पर प्रदर्शन किया। इस दौरान पुलिस ने भी पुख्ता तैयारी की थी, जिससे कोई भी प्रदर्शनकारी एमपी भवन तक न पहुंच सके। इसके लिए उन्होंने दोनों तरफ से भारी पुलिस बल और बैरिकेडिंग की थी। लेकिन जब इन सब के बाद भी प्रदर्शनकारी पहुंच गए तो पुलिस ने सभी को हिरासत में ले लिया और बसों में भरकर मंदिर मार्ग थाने में ले गए। हमारी चौथी और आखिरी खबर, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज शुक्रवार यानी कि 15 जनवरी को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के 15,590 नए मामले सामने आए हैं। इसके अलावा कोरोना से आज एक सौ इक्यानवे मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित 15,975 मरीजों को ठीक किया गया है और कुल एक्टिव मामलों में पाँच सौ छिहत्तर मामले कम हुए हैं। देश में कोरोना के मामलों की संख्या बढ़कर एक करोड़ पांच लाख सत्ताईस हजार छह सौ तिरासी हो गई है, जिनमें से अब तक एक लाख इक्यावन हजार नौ सौ अठारह मरीजों की मौत हो चुकी है। आज के एपिसोड में बस इतना ही। न्यूज़ क्लिक के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही देश और दुनिया की अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर हमें फॉलो करें। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।